दांत के दर्द की एक खासियत रहती है कि वो रात में ही शुरू हो जाते हैं, नहीं तो रात में ज़्यादा उसका दर्द बढ़ जाता है। तो ऐसे होता है कि उस टाइम पे डेंटल क्लिनिक्स बंद रहते हैं और कोई फ़ोन पे भी अवेलेबल नहीं रहता है, तो ऐसे समय दांत का दर्द कम होने के लिए क्या करें ये हमें पता ही नहीं रहता। तो आज का ये वीडियो उसी बारे में है कि अगर सडनली दांत के दर्द में शुरुआत हो जाती है, एक तो रात में कभी शुरुआत हो जाती है, नहीं तो अगर आप आउट ऑफ टाउन हो किसी भी काम के लिए, नहीं तो आप आपके काम में इतने व्यस्त हो कि आपको दांत के दवाखाने में जाने के लिए समय नहीं है, तो ऐसे समय पे दांत का दर्द कम करने के लिए क्या करें हम उसके बारे में आज बात करेंगे। और इस वीडियो के अंत में मैं ये बताऊंगी कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो करने से हमारे दांत का दर्द बढ़ जाता है, तो ऐसी चीज़ें ना करें। तो इसीलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले तो मैं ये आपको बताना चाहूँगी कि इस वीडियो में जो भी मैं आपको बताने वाली हूँ ये सब टेम्पररी इलाज है। आपको जो परमानेंट इलाज है वो आपके डेंटिस्ट ही डेंटल क्लिनिक में दे पाएंगे। तो सबसे पहला है कि टैबलेट पैरासीटामोल लेना। पैरासीटामोल ये ऐसी मेडिसिन है कि वो हमारे हर घर में पाई जाती है, जिसे हम माइल्ड एनाल्जेसिक भी कह सकते हैं। पैरासीटामोल ये काफ़ी कंपनी में आती है कि जैसे कैलपॉल करके आती है, नहीं तो क्रोसिन प्लस करके भी आती है। अगर आपकी उम्र 18 साल के ऊपर है, अगर आप पैरासीटामोल से एलर्जिक नहीं हो तो आप पैरासीटामोल 650 कॉन्सेंट्रेशन में तीन बार दिन में ले सकते हो, उससे दर्द कम हो जाएगा। अगर पैरासीटामोल आपके घर पे नहीं है तो फिर दूसरा एक इलाज है वो यानी कि लौंग का तेल। किसी भी मेडिकल में लौंग का तेल मिलता है, उसकी एक बॉटल आती है छोटी सी। वो क्या करे कि घर पर छोटा सा एक कॉटन बॉल ले, उसके ऊपर वो तेल लगाए और जिस दांत में दर्द है उसके ऊपर वो रख दे। अगर आपके पास लौंग का तेल अवेलेबल नहीं है तो आपके किचन में तो लौंग ज़रूर होगी, तो आप उसको पीस के भी उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर उसको बारीक भी नहीं कर सकते हो तो डायरेक्टली जो लौंग है जिस दांत में दर्द है उस जगह पे आप उसको चबा के रखें। तीसरा है कि वार्म वाटर गार्गलिंग। घर पर आधा ग्लास कुनकुना पानी लेना है, उसमें आधा टीस्पून नमक डालना है और उससे गार्गल करना है। कुनकुना ही पानी लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं लेना है। पानी से गार्गल कैसे करना है तो वो एक सिप लेना है, फिर जिस दांत में आपको दर्द हो वहाँ पे आपकी गर्दन टिल्ट कर देनी है और वहाँ पे वो गर्म पानी रखना है कुछ सेकंड के लिए, 10 से 20 सेकंड के लिए, उसके बाद स्पिट कर देना है। फिर दूसरा सीप लेना है, वैसे ही आपको रखना है और फिर स्पिट कर देना है। ऐसे पूरा आपको आधा ग्लास का जो पानी है वो ख़त्म कर देना है और ऐसे दिन में आप दो बार आराम से कर सकते हो। चौथा है कि आइस पैक एप्लीकेशन, यानी काफ़ी बार दांत का दर्द तो शुरू हो जाता है और लेकिन उसके साथ साथ कभी-कभी सूजन भी आ जाती है। तो वो कम करने के लिए क्या करना है, जो हमारे फ्रीज़र में आइस रहता है, नहीं तो आइस पैक अगर घर पे हुआ तो अच्छा ही है, नहीं तो क्या करना है कि घर पे थोड़ा सा बर्फ़ लेना है, बर्फ़ थोड़े से एक रुमाल में लपेट देना है और लपेटने के बाद जो गाल है उसके बाहर के साइड से हमें लगाना है, बाहर के साइड से लगाना है। तो क्या करना है कि जो आइस पैक है वो उस जगह पे लगा के रखना है बाहर से एक या दो मिनट, फिर कुछ सेकंड के लिए बाजू में रखना है, फिर से लगा के रखना है एक या दो मिनट, फिर से कुछ सेकंड के लिए बाजू में रख देना है। इसे आप पंद्रह से बीस मिनट कर सकते हो। और पांचवा है कि जैसे मैंने बताया कि दांत में जो दर्द है वो रात में ज़्यादा बढ़ जाता है, वो क्यों? क्योंकि जब हम सोते हैं तो जो पूरा ब्लड सप्लाई है वो हमारे सिर के तरफ आता है और उससे क्या होता है कि हमारे दांत में प्रेशर ज़्यादा बढ़ जाता है कि जिसके वजह से पेन ज़्यादा बढ़ता है। इसलिए सोते वक्त क्या करें कि हमारे सिर के नीचे तकिया ज़्यादा ले, दो या तीन तकिया ले और उसके बाद सोए, ताकि हमारा जो सिर है उसकी जो लेवल है वो थोड़ी सी ऊपर हो जाए और जो ब्लड सर्कुलेशन है वो पूरा सिर के तरफ ना आके प्रेशर ना क्रिएट करे। तो इससे क्या होगा कि दांत का दर्द बढ़ेगा नहीं और आप आराम से सो भी सकते हो। अभी इसके अलावा तो हम सबको पता है कि जब तक दांत में दर्द है तब तक ठंडा और पतला खाए और दूसरे साइड से खाए, ऐसी चीज़ें खाना खाने के वक्त खाए कि जो ज़्यादा चबाना ना पड़े, ताकि आपको तकलीफ़ भी कम होगी और दांत में जो दर्द है वो भी नहीं बढ़ेगा। अभी तक मैंने ऐसी चीज़ें बताई है कि जिससे आपके दांत का दर्द कम हो जाएगा। अभी मैं एक बार फिर से यहाँ पे दोहराना चाहूँगी कि इन चीज़ों से दांत का दर्द कम हो जाएगा, लेकिन वो टेम्पररी रिलीफ देगा आपको। जब तक आप आपके डेंटिस्ट के पास ना जा सके तब तक आपको थोड़ी सी राहत देने के लिए ये सब मैंने चीज़ें यहाँ पे बताई है। लेकिन जो भी ट्रीटमेंट है, फाइनल जो सॉल्यूशन है वो यानी क्या कि आपके दांत का इलाज। तो इसीलिए जल्द से जल्द आपके डेंटिस्ट से अपॉइंटमेंट ले और उनसे ट्रीटमेंट करवा ले। तो अभी देखेंगे कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो करने से हमारे दांत का दर्द बढ़ जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ है कि बाहर से यानी गाल को बाहर से गर्म चीज़ से सेकना। तो अगर दांत में दर्द है तो बाहर से गाल को गर्म चीज़ से सेकना नहीं है, नहीं तो वहाँ पे दर्द जो है वो बढ़ जाएगा और वहाँ पे सूजन भी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और दूसरा है कि पेन रिलीफ ऑइंटमेंट, जैसे हम यूजुअली करते हैं कि हमारे अगर सिर में दर्द है, नहीं तो हाथ पैर में, नहीं तो पीठ में दर्द है, तो हम क्या करते हैं कि पेन रिलीफ ऑइंटमेंट लगाते हैं, जैसे मूव लगाते हैं, नहीं तो बाम लगाते हैं कि जिससे हमारा दर्द कम हो जाए। लेकिन अगर आपके दांत में दर्द है तो गाल को बाहर से ऐसे कोई भी ऑइंटमेंट लगाने नहीं है। उससे क्या होगा कि सूजन आएगी, दांत का दर्द बढ़ जाएगा और जब आपके डेंटिस्ट ट्रीटमेंट करेंगे तो उस ट्रीटमेंट को भी रिज़ल्ट अच्छे से नहीं मिलेगा। तो अभी हम एक बार देख लेते हैं कि दांत का दर्द कम करने के लिए क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहला था कि टैबलेट पैरासीटामोल लेना, दूसरा था कि क्लव ऑयल यानी लौंग का तेल, नहीं तो लौंग का इस्तेमाल करना, तीसरा था वार्म वाटर गार्गलिंग यानी कुनकुने पानी में हल्का सा नमक डाल के गार्गल करना, चौथा था आइस पैक एप्लीकेशन यानी जिस दांत में दर्द है, जिस साइड में दर्द है, उस गाल को बाहर से आइस पैक से सेकना, पांचवा था कि रात में सोते वक्त दो या तीन सिर के नीचे तकिया लेके सोना। और अभी एक बार देख लेते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जो करने से दांत का दर्द बढ़ेगा, तो जो चीज़ नहीं करनी है। तो सबसे पहला था कि गर्म चीज़ से सेकना, यानी गाल को बाहर से गर्म चीज़ से सेकना नहीं है। और दूसरा था कि पेन रिलीफ ऑइंटमेंट का दांत का दर्द कम करने के लिए इस्तेमाल ना करें। तो मैं हूँ Dr. Maithili Deshpande और ये था आज का वीडियो। आज का वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching and take care.